गाइस पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को जो प्रैंक टॉयज बना के दिखाए थे वो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और उस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि भाई हमें इस प्रैंक टॉय का पार्ट टू चाहिए। बट गाइस उसी वीडियो में और भी बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि भाई आप हमें कुछ सिंपल सा पेपर फ्लाइंग टॉय बना के दिखाओ। तो मैंने सोचा क्यों ना इन दोनों टॉपिक को एक ही वीडियो में कवर कर लिया जाए। इसीलिए गाइस आज के इस वीडियो में आप लोगों ने तीन बहुत ही ज़्यादा कमाल के paper toys बना के लाए हैं, जो कि दोस्तों हम लोग का पहला टॉय है वो एक प्रैंक टॉय है या फिर आप लोग इसको एक मैजिकल टॉय भी कह सकते हो। गाइस इस टॉय से आप लोग लिटरली अपने फ्रेंड्स को शॉक कर सकते हो, उन लोग को ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। और दोस्तों बाकी हमारे दो टॉयज है वो एक पेपर फ्लाइंग टॉयज है जो कि काफ़ी ज़्यादा सिंपल है और काफ़ी ज़्यादा मजेदार है। तो गाइस मैं आप लोग को गारंटी देता हूँ इस वीडियो में आप लोग को फुल मजा आएगा। तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखते रहेगा। चलिए गाइस आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हमारे फर्स्ट मैजिकल टॉय को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह के एक येलो कलर के पेपर को ले लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैंने एक और रेड कलर का भी पेपर ले लिया है, जिसकी लंबाई 10 सेंटीमीटर और चौड़ाई 3 सेंटीमीटर की है। दोस्तों हम लोग इस पेपर को इस येलो वाले पेपर के ऊपर कुछ इस तरह से चिपका देंगे। तो इसको चिपकाने के लिए यहाँ पर मैं फेविकॉल का यूज कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से इसको चिपका दिया है। उसके बाद इसके एक्स्ट्रा पार्ट के यहाँ पर हम लोग कट करके निकाल लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको कट करके निकाल लिया है। तो ये हम लोग का कुछ इस तरह से दिखेगा। अब दोस्तों पहले से मैंने इसके बिल्कुल मिड में मार्क लगा कर रखा था, इसको हम लोग कट कर लेंगे और दो बराबर भागों में इसको हम लोग कट करके निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको कट करके निकाल लिया है। दोस्तों ये एक साइड से येलो है और इसके दूसरे साइड से ये रेड कलर का है। अब दोस्तों एक स्केल की मदद से इसके ऊपर दो दो सेंटीमीटर के गैप पे यहाँ पर हम लोग दो मार्क लगा लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने दोनों टुकड़ों में दो दो सेंटीमीटर के गैप पे मार्क लगा लिया है। उसके बाद दोस्तों जहाँ से हम लोगों ने मार्क लगाया था उससे यहाँ पर हम लोग कुछ इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके इसको फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने एक को इसमें फोल्ड कर लिया। बिल्कुल सेम तरीके से हम लोग अपने दूसरे वाले को फोल्ड कर लेंगे। बट गाइस यहाँ पर आप लोग को ध्यान देना है, मैंने पहले वाले को येलो साइड से फोल्ड किया था, इस बार को हम लोग रेड साइड से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से इसको भी फोल्ड कर दिया है। तो दोस्तों ये हम लोग का रेड साइड से फोल्ड किया हुआ है और हम लोग का जो दूसरा वाला है वो येलो साइड से फोल्ड किया हुआ है। गाइस हम लोग का ये वाला मैजिकल टॉय काफी ज्यादा कमाल का बनने वाला है, तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने एक सेलो टेप ले लिया है। इस सेलो टेप को मैं इस पेपर के बिल्कुल किनारे वाले हिस्से में कुछ इस तरह से लगा दूंगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग अपने दूसरे वाले पेपर को लेंगे और कुछ इस तरह से हम लोग इसको आपस में ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक वाला हम लोग का रेड कलर का है और दूसरा वाला हम लोग का येलो कलर का है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से इसको चिपका दिया है। तो ये हम लोग को कुछ इस तरह से दिखेगा। तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इसको काफ़ी अच्छी तरह से चिपका दिया। अब इसके एंड वाले हिस्से में भी यहाँ पर हम लोग एक सेलो टेप को लगा देंगे और इसके दूसरे वाले साइड को भी कुछ इस तरह से हम लोग इसको चिपका देंगे। तो चलिए जल्दी जल्दी यहाँ पर मैं इसको भी चिपका लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फाइनली इसको चिपकाने के बाद ये हम लोग का कुछ इस तरह से दिखेगा। बट गाइज ये हम लोग का कोई एक आम बॉक्स नहीं है गाइज, ये एक मैजिकल बॉक्स है। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ कि ये इसका क्या वर्क है और ये किस तरह से वर्क करता है।
तो गाइज़ अभी आप लोग एक मैजिक देखना है, ये अभी येलो कलर का और जैसे मैं इसको पलट देता हूँ तो देख सकते हो ये जो पूरी तरह से रेड कलर का हो चुका है। तो दोस्तों आप लोग का जो ये जो मैजिकल बॉक्स है वो एक कलर चेंजिंग बॉक्स है जो कि काफ़ी इंस्टेंटली अपने कलर को चेंज कर लेता है। गाइज़ जब आप लोग इसको बना के अपने फ्रेंड्स के साथ करोगे तो वो लोग बिल्कुल ही चौंक जाएंगे कि आखिर ये ऐसा हो कैसे रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं आप लोग को कुछ और बार करके दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हम लोग जो कलर चेंजिंग बॉक्स है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो दोस्तों आप लोग ये मैजिकल बॉक्स बनाकर अपने फ्रेंड्स या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स को चौंका सकते हो, उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो I hope कि आप लोग को ये मैजिकल बॉक्स पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं हम लोग अपने दूसरे टॉय को। तो दोस्तों हम लोग का दूसरा टॉय आज की वीडियो का सबसे मज़ेदार टॉय होने वाला है। तो इसको बनाने के लिए मैंने सिंपली यहाँ पर एक नोटबुक का पेपर ले लिया है। उसके बाद दोस्तों हम लोग इस पेपर को कुछ इस तरह से कोने से हम लोग इसको फोल्ड कर लेंगे। दोस्तों इसको फोल्ड करने के बाद इसका जो ये वाला हिस्सा बचता है हम लोग इसको कट करके निकाल लेंगे। तो चलिए इसको मैं कैंची की मदद से कट करके निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इसको कट करके निकाल लिया। तो ये हम लोग का कुछ इस तरह से दिखेगा। तो दोस्तों इस टॉय को बनाना काफी ज्यादा सिंपल है। अब दोस्तों इस पेपर के बिल्कुल एक कोने को हम लोग कुछ इस तरह से लेंगे और इसको बिल्कुल मिड में हम लोग कुछ इस तरह से इसको फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इस तरह से इसको फोल्ड कर दिया। अब फिर से हम लोग कुछ इस तरह से इसको फोल्ड करते हुए हम लोग इसको कुछ इस तरह से रोल करते हुए यहाँ तक हम लोग इसको फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से इसको काफी अच्छी तरह से फोल्ड कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग अपने उंगली की मदद से कुछ इस तरह से इसको थोड़ा सा बेंड कर देंगे ऊपर की ओर, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। अब दोस्तों इस पेपर का जो एंड है उनको हम लोग कुछ इस तरह से आपस में चिपका देंगे। तो यहाँ पर इसको चिपकाने के लिए मैं फेविकॉल का यूज करूंगा। तो चलिए इसको पहले मैं चिपका लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से हम लोग इसको यहाँ पर चिपका देंगे। तो इसको चिपकाने के बाद ये हम लोग को कुछ इस तरह से दिखेगा। बस दोस्तों हम लोग का ये वाला भी टॉय बनने ही वाला है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ इस तरह के एक पतले से पेपर स्ट्रिप को ले लिया है। तो दोस्तों इस पेपर स्ट्रिप को हम लोग कुछ इस तरह से इसके बिल्कुल मिड वाले साइड में यहाँ पर चिपका देंगे। तो दोस्तों इसको अभी चिपकाने के लिए यहाँ पर मैं फेविकॉल का यूज करूंगा। तो चलिए दोस्तों पहले मैं इसको चिपका लेता हूँ, फिर मैं आप लोग को आगे बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से मैं यहाँ पर इसको चिपका दूंगा। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इसको चिपका दिया है। तो ये हम लोग को कुछ इस तरह से दिखेगा। अब दोस्तों इसका जो ये वाला हिस्सा है इसको हम लोग कुछ इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसको फोल्ड करने के बाद ये हम लोग का एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा फ्लाइंग ग्लाइडर या फिर एक फ्लाइंग प्लेन बनकर रेडी हो चुका है। तो चलिए हम लोग इसको टेस्ट करके देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हम लोग का जो फ्लाइंग प्लेन है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरह से फ्लाई कर रहा है। गाइस यहाँ पर मैं इसको काफ़ी नीचे से उड़ा रहा हूँ। आप लोग इसको किसी छत या फिर किसी दीवार से उड़ाना, आप लोग का जो प्लेन है वो काफ़ी दूर तक उड़ते हुए जाएगा। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं हम लोग अपने तीसरे टॉय को। तो दोस्तों हम लोग का तीसरा टॉय आज की वीडियो का सबसे सिंपल टॉय होने वाला है। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कुछ कलर पेपर ले लिए। तो दोस्तों इस तरह के मैंने टोटल यहाँ पर तीन कलर पेपर को लिया है।
अगर आपके पास कलर पेपर नहीं है तो आप लोग इजीली नोटबुक के पेपर का भी यूज कर सकते हो, जिसकी जो लंबाई वो बीस सेंटीमीटर और चौड़ाई आठ सेंटीमीटर की है। अब दोस्तों हम लोग इनमें से एक पेपर को लेंगे और कुछ इस तरह से हम लोग इसको फोल्ड करते हुए इसका हम लोग एक चपटा सा रोल बना लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से इसको रोल कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं इसको टेप की मदद से चिपका कर फिक्स कर दूंगा। यहाँ पर आप लोग इजीली इसको ग्लू की मदद से भी चिपका सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से इसको चिपका दिया है। अब दोस्तों बिल्कुल सेम तरीके से हम लोग अपने तीनों पेपर को कुछ इस तरह से सेम साइज का रोल बना लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने तीनों का रोल बना लिया है। अब दोस्तों इनमें से हम लोग अपने दो रोल को लेंगे और एक रोल के ऊपर हम लोग कुछ इस तरह से अपने दूसरे वाले रोल को कुछ इस तरह से तिरछा करके हम लोग इसको चिपका देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसको चिपकाने के लिए भी यहाँ पर मैं टेप का यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इसको भी चिपका दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग अपने तीसरे वाले रोल को लेंगे और इसको भी कुछ इस तरह से तिरछा करके यहाँ पर चिपका देंगे। तो इसको भी चिपकाने के लिए मैं टेप का यूज करूंगा। तो चलिए जल्दी जल्दी यहाँ पर मैं इसको भी चिपका लेता हूँ, फिर मैं आप लोग को बताता हूँ कि आज हम लोगों ने क्या बनाया है और ये किस तरह से वर्क करता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने कुछ इस तरह से इसको भी चिपका दिया। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सभी को अच्छी तरह से चिपकाने के बाद ये हम लोग का कुछ इस तरह से दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग अपने हाथ की मदद से कुछ इस तरह से इसके विंग्स को थोड़ा थोड़ा करके ऊपर की ओर फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने तीनों विंग्स को यहाँ पर फोल्ड कर लिया है। तो दोस्तों ये हम लोग का बन चुका है एक बिल्कुल नए डिजाइन का बूमरैंग। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग टेस्ट करके देखते हैं कि हम लोग का जो बूमरैंग है वो किस तरह से वर्क करता है और ये वापस लौट के आता है कि नहीं। तो हमेशा की तरह दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हम लोग का जो ये वाला बूमरैंग है वो भी काफ़ी अच्छी तरह से फ्लाई कर रहा है। जब हम लोग इसको थ्रो कर रहे हैं तो ये वापस हमारे पास एक ही जगह पर घूम के आ जा रहा है। इसका मतलब हम लोग का जो बूमरैंग है वो काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो I hope कि आप लोग को ये वाला भी बूमरैंग पसंद आया होगा।
I hope कि दोस्तों आप लोग ये तीनों टॉयज काफी ज़्यादा पसंद आए होंगे। अगर आया है तो आप लोग इसके लिए एक लाइक कर देना और दोस्तों चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना इसी तरह का और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। और दोस्तों मेरे ब्लॉग चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग उसको भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।